उत्तरा खंड में राजनीतिक उठा पटक को विराम देते हुए त्रिवेंद्र सिंग रावत के स्तीफे के बाद तीरत सिंग रावत को नया मुख्य मंत्री चुना गया है हाला कि सीम की रेस में सत्पाल महराज, अजय भट, धन सिंग रावत और रमेश पोकरियाल निशंक का नाम भी आगे चल रहा था लेकिन अब तीरत सिंग रावत ने बाजी मार ली है तीरत सिंग उत्तराखंड के अस्तित्व में आने के बाद राज्य के पहले शिक्षा मंत्री रहे पौडी गड़वाल सीट से वो मौजूदा सांसद हैं और वो उत्तराखंड बीजेपी के अध्यक्ष भी रह चुके हैं 9 अप्रेल 1964 को उत्तराखंड के पौडी गड़वाल जिले में जन्में तीरत सिंग रावत समाज शास्त्र में मास्टर डिगरी के साथ ही पत्रकारिता में डिपलोमा भी कर चुके हैं सिर्फ 20 साल की उम्र में तीरत सिंग RSS के लिए प्रांत प्रचारक बन गए थे वो 90 के दशक में राम जन्म भूमी आंदोलन से भी जुड़े थे और दो साल तक जेल में रहे उत्तराखंड राज्य आंदोलन के दौरान रामपुर तिराहा कांड के विरोध में उन्होंने एक बड़ा शान्ती मार्च निकाला था कॉलेज के दिनों में चात्र राजनीती में कदम रखते हुए तीरत सिंग रावत अखिल भारतिय विध्यारती परिशत से जुड़े फिर एबी वीपी के उत्तराखंड राज्य के संग अठन मंत्री और राष्ट्रिय मंत्री भी रहे हेमवती नंदन गड़वाल युनिवसिटी में चात्र संग अध्यक्ष और चात्र संग मोर्चा में प्रदेश उपाध्यक्ष भी रहे इसके बाद भारतिये जनता युवा मोर्चा उत्तर प्रदेश के प्रदेश उपाध्यक्ष और राष्ट्रिय कारेकार्णी के सदस्य भी रहे फिर साल 1997 में उत्तर प्रदेश विधान परिशद के सदस्य निर्वाचित हुए और विधान परिशद में विनिश्चे संकलन समीती के अध्यक्ष बनाए गए इसके बाद साल 2000 में तीरत सिंग रावत नवगठित राज्य उत्तराखंड के पहले शिक्षा मंत्री बने फिर साल 2007 में उत्तराखंड बीजेपी के प्रदेश महामंत्री चुने गए साल 2013 में उत्तराखंड में आई आपदा के बाद राहत कारियों से जुड़ी मैनेजमेंट सलाहकार समीती के अध्यक्ष रहे साल 2012 में चौपटा खाल विधान सभा से विधायक निर्वाचित हुए और फिर साल 2013 में उत्तराखंड बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बनाए गए तीरत सिंग रावत फिलहाल बीजेपी के राश्ट्रिय सचिव के साथ साथ उत्तराखंड की पौड़ी गडवाल लोकसभा सीट से सांसत भी हैं इसके अलावा वो 2019 के लोकसभा चुनाव में हिमाचल प्रदेश के चुनाव प्रभारी की जिम्मेदारी भी समाल चुके हैं